देखिए दोस्तों, जब आप एग्जाम में objective सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले वहाँ पे आपको थ्योरी वाला क्वेश्चन करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, न्यूमेरिकल वाला में जितना आपका टाइम बचेगा उतना आप टाइम जो है subjective question में दे सकते हैं। इसलिए मेरा सजेशन है कि सबसे पहले आपको वहाँ पर objective सॉल्व करना चाहिए। जब आपका नहीं पूरे, जैसे कि आप लोग जानते हैं टोटल आपका सेवेंटी ऑप्शन आएगा, ठीक है, सेवेंटी में मात्र थर्टी फाइव बनाना है और यहीं पर दोस्तों न्यूमेरिकल मात्र पंद्रह से बीस होगा, तो इसका मतलब हुआ कि फिफ्टी में आपको मात्र थर्टी फाइव बनाना है। तो जब दोस्तों आपका थर्टी फाइव नहीं पूरेगा तभी आपको न्यूमेरिकल में आना है, ठीक है। जिसको न्यूमेरिकल नहीं आता उसको न्यूमेरिकल के पीछे अभी नहीं भागना है, जिसको नहीं आता, जिसको आता है उसको भी नहीं भागना। अभी आपको थ्योरी क्वेश्चन पे जाना है क्योंकि ये टाइम बहुत कम लेता है और ये टाइम आप जो है subjective में दे सकते हैं। तो फिर से दोस्तों लेके आए chemistry का टॉप क्वेश्चन। आप कम से कम वीडियो को दो से तीन मिनट देखिए, आठ से दस क्वेश्चन कीजिए, तभी आपको समझ में आएगा ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। हो सकता है बिहार बोर्ड में सेम इसी तरह का क्वेश्चन पूछ दे या फिर दोस्तों इस पैटर्न पे तो आपको पूछेगा ही। और दोस्तों जो क्वेश्चन आपको नहीं आता उसको स्क्रीनशॉट या फिर नोट जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, ग्रेफाइट की संरचना क्या है, which is the structure of graphite. तो दोस्तों यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा ग्रेफाइट का संरचना है, यानी कि स्ट्रक्चर है। तो दोस्तों इसका right answer option C hexagonal. Hexagonal जो है ग्रेफाइट का संरचना है। काफी इजी क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार बोर्ड में पूछा भी गया है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू, अंतःकेंद्रित एकक कोशिका में कण के आयतन का अनुपात है, the fraction of volume occupied in a body centred cubic unit cell is. तो दोस्तों आपको यहाँ पर पूछ रहा है कि अंतःकेंद्रित एकक कोशिका में कण के आयतन का अनुपात कितना होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी 0.68, यानी कि अंतःकेंद्रित एकक कोशिका में body centred cubic unit cell में, जिसको हम लोग बीसीसी यूनिट सेल भी कहते हैं, आपका अंतःकेंद्रित एकक कोशिका में कण के आयतन का अनुपात होता है 0.68, ठीक है। The body centred cubic unit cell में 0.68 कण के आयतन का अनुपात होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड, वाष्प घनत्व का आपेक्षिक अवनयन समानुपाती होता है, the relative lowering of vapour pressure of solute is proportional to. तो दोस्तों यहाँ पे आपको कह रहा है कि वाष्प घनत्व का आपेक्षिक अवनयन किसके समानुपाती होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन ए घुल्ले के मोल प्रभाज, यहाँ पर ये मोल है, ठीक है, तो घुल्ले के मोल प्रभाज के समानुपाती होता है वाष्प घनत्व का आपेक्षिक अवनयन, यानी कि मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट के समानुपाती होता है लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर, ठीक है, प्रोपोर्शनल होता है किसके, मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट के। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर, एक किलोग्राम जल में कितना द्रव्यमान इथेनॉल डाला जाए कि इथेनॉल का मोल प्रभाज 0.25 हो जाएगा। आपको यहाँ पर कह रहा है what mass of ethanol is added to 1.0 KG of water to have the mole fraction of ethanol equal to 0.25। तो दोस्तों एक किलोग्राम जल में कितना द्रव्यमान इथेनॉल डालेंगे कि इथेनॉल का मोल जो है पर, मोल प्रभाज जो है, यानी कि मोल प्रभाज कितना हो जाए, 0.25 हो जाए। तो दोस्तों फोर का आपका राइट आंसर ऑप्शन सी 638.89 ग्राम, यानी कि दोस्तों हम लोग 638.89 ग्राम इथेनॉल डालेंगे तभी आपका इथेनॉल का मोल प्रभाज जो है 0.25 हो जाएगा। फिर से दोस्तों मैं कह रहा हूँ आपको सबसे पहले थ्योरी वाला क्वेश्चन को सॉल्व करना है, उसके बाद न्यूमेरिकल बनाना है, ठीक है। आपका टाइम बचेगा दोस्तों, बहुत ज्यादा टाइम बचेगा, ये आपको बेनिफिट पहुंचाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नांकित में कौन अभिव्यक्ति सही है। आपको पूछ रहा है कि कौन सा एक्सप्रेशन निम्न में से ट्रू है, कौन सा एक्सप्रेशन सही है। दोस्तों आप लोग जल्द से जल्द कमेंट करेंगे, काफी इजी क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों फाइव का राइट आंसर ऑप्शन बी, आई बराबर क्यू बाई टी, जहां पर दोस्तों आई करंट है, क्यू चार्ज है और टी टाइम है। तो कौन सा एक्सप्रेशन सही है, तो आपका ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, जंग लगने से बचने के लिए कौन धातु ऑक्साइड का बचाव सतह बनाता है? यहाँ पर आपको दोस्तों कह रहा है कि कौन सा मेटल से हम लोग धातु ऑक्साइड बनाएंगे जिससे कि जंग ना लगे, ठीक है। तो जंग लगने से बचने के लिए कौन सा धातु ऑक्साइड का बचाव किया जाता है। आप यहाँ पर इंग्लिश में पढ़िए, which of the following metals form a protective layer of oxide to prevent corrosion. तो दोस्तों आपको यहाँ पर पूछ रहा है कि जंग लगने से बचाने के लिए कौन सा मेटल का हम लोग उपयोग करेंगे, यानी कि कौन सा मेटल का धातु ऑक्साइड बनाएंगे। तो दोस्तों सिक्स का आपका right answer option D aluminium. क्या है? Option D aluminium. तो जंग लगने से बचने के लिए अल्युमिनियम का धातु ऑक्साइड बनाएंगे तभी ये बचाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रथम कोटि प्रतिक्रिया ए टू बी के लिए अर्ध जीवन काल बराबर होता है। आपको कह रहा है the half life of first order reaction A to B is given as. तो दोस्तों यहाँ पे आपको कह रहा है कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए यानी कि प्रथम कोटि प्रक्रिया के लिए ए टू बी के लिए अर्ध जीवन काल बराबर होता है। किसके बराबर होता है? हाफ लाइफ। आपको सिंपली हाफ लाइफ का फॉर्मूला पूछ रहा है, ठीक है। आपको यहाँ पर ए और बी पर ध्यान नहीं देना, सिंपली आपको यहाँ पर हाफ लाइफ का फॉर्मूला पुट कर देना। दोस्तों ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, बिहार बोर्ड में पूछा भी गया है। आपका राइट आंसर होगा दोस्तों option C, T half is equal to zero point six nine three upon K. इसको हम लोग क्या कहते हैं? हाफ लाइफ भी कहते हैं, अर्ध जीवन काल भी कहते हैं। तो कितना होता है? अर्धकाल जीवन का फॉर्मूला होता है zero point six nine three upon K, where K is constant. अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, उत्प्रेरक पदार्थ हो जो a catalyst is a substance which. तो दोस्तों उत्प्रेरक जो पदार्थ है वो क्या करता है? प्रतिफल के संतुलन सांद्रण को बढ़ाता है या फिर एक्टिवेशन ऊर्जा को कम करता है, प्रतिक्रिया मैकेनिज्म को परिवर्तन नहीं, परिवर्तित नहीं करता है। क्या करता है दोस्तों उत्प्रेरक पदार्थ? तो दोस्तों एट का आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी, एक्टिवेशन ऊर्जा को कम करता है। तो उत्प्रेरक जो पदार्थ है वो एक्टिवेशन ऊर्जा को कम करता है, यानी कि decrease the energy of activation. अब देखते हैं next question, question number nine, colloidal कण का व्यास इसके बीच है। यहाँ पर दोस्तों ये व्यास है, तो आपको यहाँ पर सिंपली कह रहा है कि कोलाइडल जो कण है उसका व्यास किसके किसके बीच होता है? एक से सौ एन एम, यहाँ पर एन एम जो है आपका नैनोमीटर है, ठीक है। एक से एक सौ एन एम या फिर दस से एक सौ पी एम यानी कि पिकोमीटर, एक से सौ पी एम यानी कि पिकोमीटर। तो क्या है दोस्तों राइट आंसर आपका? The colloidal particles have diameter ranging from. तो दोस्तों नाइन का आपका राइट आंसर होगा, जो कि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, एक से लेकर के सौ एन एम तक कोलाइडल कण का व्यास हो सकता है, डायमीटर हो सकता है एक से लेकर के सौ एन एम तक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन, भौतिक अधिशोषण यानी कि फिजिकल एड्जॉर्प्शन। तो दोस्तों यहाँ पे आपको पूछ रहा है भौतिक अधिशोषण क्या होता है, फिजिकल एड्जॉर्प्शन क्या होता है। तो दोस्तों इसका right answer option A, adsorbent तथा एड्जॉर्बेट के बीच कमजोर आकर्षण बल रहता है, involves weak interaction between adsorbent and adsorbate. तो इस किसके किसके बीच, एड्जॉर्बेंट और एड्जॉर्बेट के बीच जो है कमजोर आकर्षण बल होता है, अट्रैक्टिव फोर्स होता है, भौतिक अधिशोषण। यही आपका ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये भी। अब देखिए दोस्तों next question, question number eleven, alumina के विद्युत विच्छेदन में क्रायोलाइट मिला दिया जाता है। आपको यहाँ पर पूछ रहा है in the electrolysis of alumina cryolite is added to. तो दोस्तों यहाँ पे आपको कह रहा है कि एलुमिना के विद्युत विच्छेदन में क्रायोलाइट मिला दिया जाता है, किसके लिए, क्या करने के लिए दोस्तों मिलाया जाता है क्रायोलाइट को एलुमिना के विद्युत विच्छेदन में, यही आपको पूछ रहा है। तो दोस्तों इलेवन का right answer option A, alumina के द्रवणांक को कम करने के लिए, यानी कि lower the MP of alumina. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नांकित में से कौन भारतीय सॉल्ट पीटर के नाम से जाना जाता है। आपको यहाँ पर कह रहा है कि निम्न में से कौन भारतीय सॉल्ट पीटर, भारतीय सॉल्ट पीटर के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों ट्वेल्व का राइट आंसर जो कि काफी इंपॉर्टेंट है option C K N O three. Which of the following is known as Indian saltpetre, कौन है निम्न में से? के एन ओ थ्री। आप, आपका ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, यहाँ पर सी है दोस्तों, के एन ओ थ्री आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, जल के कालापन का कारण है, hardness of water is due to. तो दोस्तों यहाँ पे आपको कह रहा है कि जल का जो कालापन है वो किसके कारण होता है। आप लोग जल्द से जल्द कमेंट करेंगे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी। तो 13 का right answer option A C A two plus M G two plus. दोस्तों मैं जितना भी क्वेश्चन कर रहा हूँ ये आपके लिए इंपॉर्टेंट ही है, ठीक है, इसलिए आप लोग जो है सभी क्वेश्चन को ध्यान से जरूर देखिए। तो जल के कालापन का कारण क्या है? सी ए टू प्लस और एम जी टू प्लस, ठीक है, कैल्शियम और मैग्नीशियम टू प्लस चार के साथ। अब देखिए next question, question number 14, ammonia किस रूप में कार्य करता है? अमोनिया एक्ट एज है, तो अमोनिया जो है वो किस रूप में कार्य करता है? लुईस अम्ल के रूप में, उदासीन जाति के रूप में, लुईस भस्म के रूप में, किस रूप में काम करता है? तो दोस्तों 40 का आपका right answer option C Lewis भस्म के रूप में। तो अमोनिया जो है वो लुईस भस्म के रूप में कार्य करता है। Ammonia act as a Lewis base, यानी कि लुईस भस्म। अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, जब कॉपर यानी कि सी यू तनु एच एन ओ थ्री के साथ प्रतिक्रिया करता है तो उस समय एनओ गैस निकलता है, यानी कि नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड। अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, इनमें से किसका क्वथनांक कम होता है? आपको पूछ रहा है which of the following has the lowest boiling point. तो दोस्तों सबसे कम क्वथनांक यानी कि इन चारों में से सबसे कम क्वथनांक किसका होता है, ये आपको पूछ रहा है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका right answer option D H two T E, H two T E, इसी का जो क्वथनांक सबसे कम होता है, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, क्रोमियम यानी कि सी आर का महत्तम ऑक्सीकरण अवस्था है। आप चलिए नीचे आते हैं, आपका क्या ऑप्शन है? तो highest oxidation state of chromium is, तो आपको पूछ रहा है ऑक्सीडेशन अवस्था क्रोमियम का कितना है, ये सिंपल आपको दोस्तों पूछ रहा है मैक्सिमम वाला। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है सी प्लस सिक्स। तो क्रोमियम का कितना होता है ऑक्सीकरण अवस्था? प्लस सिक्स, ऑक्सीकरण अवस्था क्रोमियम का प्लस सिक्स होता है। अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, निम्नांकित में हवा में आयतन के अनुसार किस अक्रिय गैस पर्याप्त अधिक है? आपको सिंपली पूछ रहा है कि हवा में आयतन के अनुसार, किसमें हवा में आयतन के अनुसार किस अक्रिय गैस का सबसे अधिक पर्याप्तता है? Which of the following inert gas has the largest abundant by volume in air, यही आपको सिंपली पूछ रहा है। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी आर्गन। क्या है? ऑप्शन सी आर्गन। तो हवा में आयतन के अनुसार किस गैस का, तो आर्गन गैस का जो है सबसे अधिक पर्याप्तता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 19, किसका विटामिन बी ट्वेल्व एक जटिल यौगिक है? Vitamin B twelve is a complex of. तो दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपली पूछ रहा है, ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, किसका विटामिन बी ट्वेल्व एक जटिल यौगिक है? आप लोग जल्द से जल्द कमेंट करेंगे। तो दोस्तों 19 का आपका राइट आंसर है B C O three plus. किसका है? तो बी ट्वेल्व एक जटिल यौगिक है किसका? सी ओ थ्री प्लस का। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, इनमें से कौन डबल साल्ट है? आपको सिंपली पूछ रहा है which of the following is a double salt, तो इनमें से कौन डबल लवण है? सिंपली दोस्तों आपको यही क्वेश्चन पूछ रहा है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों 20 का right answer option C K two S O four A L two S O four whole three twenty four H two O. क्या है? आप लोग स्क्रीनशॉट इसका जरूर ले लीजिए दोस्तों। यहाँ पर K two S O four A L two S O four whole three twenty four H two O, तो इनमें से क्या है? ये डबल साल्ट है, डबल साल्ट।
मोस्ट एग्जाम्पल है दोस्तों, ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 21, but one ene three yne में सिग्मा तथा पाई बंधों की संख्या है। आपको पूछ रहा है कि ब्यूट वन इन थ्री आयन में सिग्मा तथा पाई बंधों की संख्या कितनी है। थोड़ा सा मैं आपको ट्रिक के हिसाब से बता देता हूँ। सबसे पहले देखिए ब्यूट वन इन है तो चार कार्बन होगा, तो देखिए चार कार्बन हो गया। अब यहाँ पे दोस्तों आपको कह रहा है ब्यूट वन इन, यानी कि एक नंबर पे पहले नंबरिंग कर लेते हैं वन टू थ्री फोर, तो चार कार्बन में चार नंबरिंग हो गया। अब दोस्तों आपको यहाँ पर कह रहा है ब्यूट वन इन, यानी कि पहला नंबर पे इन होगा और तीन नंबर पे आइन होगा, ठीक है, यानी कि ट्रिपल बॉन्ड। अब यहाँ पर कुछ नहीं है तो यहाँ पर सिंगल बॉन्ड है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर कह रहा है सिग्मा तथा पाई बॉन्ड, तो सबसे पहले हम लोग पाई बॉन्ड निकालेंगे कोई भी इस तरह का क्वेश्चन में, ठीक है। तो ट्रिपल बॉन्ड में दोस्तों डबल पाई बॉन्ड होता है, पहले मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। तो ट्रिपल बॉन्ड में जो है डबल पाई बॉन्ड होता है, ठीक है। तो यहाँ पर दो पाई बॉन्ड होगा ट्रिपल बॉन्ड में, और डबल पाई बॉन्ड में यानी कि डबल बॉन्ड में एक पाई होता है। तो यहाँ पर हो गया एक पाई, यहाँ पर हो गया दो पाई, तो टोटल पाई कितना है तीन पाई। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले ऑप्शन देखना है कि पाई कितना है, यहाँ पर पांच पाई है, यहाँ पर दो पाई है, यहाँ पर तीन पाई है, चार पाई है। तो दोस्तों ये तो कंफर्म हो गया कि आपका ऑप्शन भी राइट आंसर होगा। दोस्तों पाई बॉन्ड तो आपका निकल गया। अब हम लोग निकालते हैं सिग्मा बॉन्ड। थोड़ा सा आप लोग कॉन्सेप्ट को सीख लीजिए। यहाँ पर देखिए चार कार्बन है, ठीक है, तो एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, यहाँ पर डबल जुड़ा हुआ था, यहाँ पर ट्रिपल जुड़ा हुआ था। अब दोस्तों जब हम लोग यहाँ पर सिग्मा बॉन्ड निकालेंगे तो सिग्मा बॉन्ड निकालने का सिंपल ट्रिक है दोस्तों, जब कोई भी बॉन्ड रहे यानी कि एक बॉन्ड से अगर जुड़ा हुआ तो वहाँ पर एक ही सिग्मा होगा। जैसे कि यहाँ डबल बॉन्ड है लेकिन यहाँ पर एक ही सिग्मा है, यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड है, यहाँ भी एक ही सिग्मा है, यहाँ पर एक सिंगल बॉन्ड है तो यहाँ पे दोस्तों एक ही सिग्मा है, तो यहाँ पर टोटल तीन सिग्मा हो गया, लेकिन यहाँ पर है सात सिग्मा। अब यहाँ पर देखिए इसको बैलेंस करेंगे तो यहाँ पर डबल बॉन्ड है, यहाँ पर सिंगल बॉन्ड है, तो कार्बन पर कितना होता है चार होता है, तो दोस्तों एक बॉन्ड इधर से यहाँ पर एच निकल जाएगा, तो एक इधर निकल गया, एक एच यहाँ पर हो जाएगा, एक एच इधर हो जाएगा, तो यहाँ पर दोस्तों चार हो गया, एक दो तीन चार, तो यहाँ पर एक दो तीन और यहाँ पर एक दो तीन, तीन तीन छः। और दोस्तों यहाँ पर इस कार्बन को जब हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए तीन इधर यहाँ पर जुड़ा हुआ तो एक यहाँ पर बाकी एक एच यहाँ पर हो जाएगा, तो टोटल देखिए कितना एच हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात सिग्मा हो गया, तीन पाई हो गया। इस तरह से आप ट्रिक से निकालेंगे। इन सब क्वेश्चन में सबसे पहले आपको पाई निकालना, ठीक है। अगर पाई यहाँ भी तीन पाई होता, यहाँ भी तीन पाई होता, तब आपको सिग्मा निकालना, लेकिन अगर पाई यहाँ पर सिंपल ऑप्शन एक दिया हुआ है तो सिंपल हम लोग को कुछ नहीं करना, बस डायरेक्ट आंसर लगा देना ऑप्शन बी सेवन सिग्मा तथा तीन पाई, इसी तरह करके आपको जो निकालना है। अब देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, मैं न्यूमेरिकल बनाता हूँ दोस्तों, वीडियो काफी लंबी बन जाती है इसीलिए मैं न्यूमेरिकल नहीं बनाता हूँ, ठीक है। और आप लोगों को भी इस बार न्यूमेरिकल के पीछे बिल्कुल भी नहीं पड़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वैसा यौगिक जिसमें कार्बन कार्बन के बीच की दूरी महत्तम हो। आपको यहाँ पर कह रहा है the compound in which the distance between two adjacent carbon atoms is the large. यहाँ पर ये टू है टी डब्ल्यू ओ और यहाँ पर दोस्तों ये डिस्टेंस है, तो आपको सिंपली कह रहा है कि कार्बन कार्बन के बीच की दूरी महत्तम हो, कौन सा यौगिक है, इथेन है, इथीन है, इथाइन है, बेंजीन है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार बोर्ड का काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों आप बताइए कि वैसा यौगिक का नाम क्या है जिसमें कार्बन कार्बन के बीच की दूरी सबसे अधिक होती है। 22 का राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए इथेन। इथेन ही एक ऐसा यौगिक है जिसमें कार्बन कार्बन के बीच की दूरी सबसे अधिक होती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 23। दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जब तक आप दोस्तों एग्जाम खत्म नहीं हो जाती तब तक आपको यहाँ पर तैयारी कराई जाएगी और आंसर की भी सबसे पहले आपको यहीं पे मिलेगा, ठीक है। और सभी सब्जेक्ट का फिजिक्स chemistry बायोलॉजी का भी आपको यहाँ पर क्वेश्चन मिलता है, इसलिए आप लोग उसको भी जरूर देख लीजिएगा, वो भी काफी इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से इनमें से कौन अस्थायी कार्बोकेटाइन है, आपको पूछ रहा है which of the following is stable carbocation. तो दोस्तों निम्न में से कौन अस्थायी कार्बोकेटाइन है आप लोग कमेंट करेंगे। तो दोस्तों ट्वेंटी थर्ड का right answer option D R three C plus.
आर थ्री सी प्लस जो है अस्थायी कार्बोकेटाइन है। क्या है? स्टेबल कार्बोकेटाइन। अब दोस्तों देखते हैं next question, question number 24, alcohol के निर्जलीकरण का क्रम है। आपको यहाँ पर पूछ रहा है कि अल्कोहल का निर्जलीकरण का क्रम क्या है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन डी, एक डिग्री जो है हमेशा दो डिग्री से छोटा होगा और दो डिग्री जो है हमेशा तीन डिग्री से। तो अल्कोहल के निर्जलीकरण का क्रम है one degree is less than two degree, two degree is less than three degree. आपका ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। The order of dehydration of alcohol is option D आपका राइट आंसर होगा, one degree is smaller than two degree is smaller than three degree. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 25, इनमें से किसमें एस्टर बंधन है? Which of the following has ester linkage. तो दोस्तों आपको यहाँ पर कह रहा है कि निम्न में से किसमें एस्टर बंधन है? पीवीसी में, टेरिलीन में, यहाँ पर दोस्तों वेकिलाइट में, किसमें है? तो दोस्तों 25 का राइट आंसर है ऑप्शन सी टेरिलीन में। टेरिलीन में जो है आपका एस्टर बंधन है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 26, केवल आरएनए में इनमें से कौन भस्म उपस्थित है? तो दोस्तों आपको पूछ रहा है कि सिर्फ आरएनए में कौन भस्म उपस्थित है। Which of the following bases is present in RNA only. तो आप लोग कमेंट करेंगे जल्द से जल्द, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका right answer option C uracil. Uracil जो है केवल आरएनए में उपस्थित है, ठीक है। तो कौन सा भस्म है? यूरासिल। अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, आपको पूछ रहा है पेनिसिलिन है, यहाँ पर पूछ रहा है पेनिसिलिन इज, तो पेनिसिलिन क्या है? हार्मोन है, दर्द निवारक है, क्या है? तो दोस्तों 27 का right answer option C antibiotic. तो पेनिसिलिन क्या है? एंटीबायोटिक। अब देखिए दोस्तों next question, question number 28, benzene diazonium chloride के जलीय विलयन को गर्म करने पर प्राप्त होता है। On warming an aqueous solution of benzene diazonium chloride the product obtain is. तो आपको कह रहा है जब हम लोग बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड को जलीय विलयन में गर्म करते हैं तब क्या प्राप्त होता है? गर्म करने पर बेंजीन प्राप्त होता है, एनालिन प्राप्त होता है, फेनॉल प्राप्त होता है, एमाइड प्राप्त होता है। तो दोस्तों 28 का राइट आंसर है ऑप्शन सी फेनॉल। क्या प्राप्त होता है? फेनॉल प्राप्त होता है। तो जब हम लोग बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड को जलीय विलयन में गर्म करते हैं तब हम लोग को फेनॉल प्राप्त होता है। डाउटनट दोस्तों आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या फिर आपसे सॉल्व नहीं हो रहा है तो फिर क्या, बस आपको उस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्रॉप करना है और दोस्तों पाँच सेकंड के अंदर, जी हाँ मात्र पाँच सेकंड के अंदर आपको उस क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, सीबीएसई का हो, यूपी बिहार या फिर भारत के किसी भी स्टेट बोर्ड का हो, सभी का जवाब डाउटनट ऐप पर। फिर चाहे आईआईटी, जेईई, नीट या फिर क्लास सिक्स टू ट्वेल्व का किसी भी क्वेश्चन, इन सारे सवालों का जवाब मिलेगा आपको डाउटनट ऐप पर। और किसी भी सब्जेक्ट जैसे कि फिजिक्स, chemistry, मैथ, बायोलॉजी, ये सभी सवालों का जवाब मिलेंगे आपको डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौवीं से बारहवीं के बच्चों के लिए चल रही है लाइव क्लासेस, वो भी इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में, यानी अब आप पूरी पढ़ाई कर सकते हैं डाउटनट ऐप पर। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चों का भरोसा, आप भी इंस्टॉल करें और इस ऐप का लाभ उठाएं। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सभी क्वेश्चन आपको काफी इंपॉर्टेंट लगा होगा। दोस्तों इसी तरह का क्वेश्चन अगर आप और भी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों ऑलरेडी चार पांच वीडियो करके अपलोड की हुई है सभी सब्जेक्ट का, फिजिक्स, बायोलॉजी, chemistry का, इसलिए उसको भी आप जरूर देख लीजिए। अगर आपकी तैयारी बिल्कुल भी नहीं है तो सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट कंप्लीट हो जाएगी। और दोस्तों अगर आपकी तैयारी है तो आपका रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। फिर मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ाई करते रहिए और फोड़ते रहिए। और दोस्तों डिप्रेशन लेना बिल्कुल छोड़ दीजिए, क्योंकि इस बार काफ़ी।